हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव अपने channel Nib-N-Nob में आपका स्वागत करता हूं। ये channel टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के मैथ्स सब्जेक्ट के लिए डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, क्योंकि Mera motto ही है QualityEducationSabkaAdhikar। और अगर आप पूरा syllabus cover करना चाहते हैं तो आप मेरे channel को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके चैप्टर वाइज, क्लास वाइज सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अब तो आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करें।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव आपका अपनी क्लास में स्वागत करता हूं। आज हम अपनी इंटेग्रल्स की एक्सरसाइज 7.2 को और आगे बढ़ाएंगे और और क्वेश्चन सीखेंगे कि सब्स्टिट्यूशन मेथड कैसे कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। तो एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर 9 हम लेते हैं, करते हैं। वो क्या है? Integral of four x plus two square root of x square plus x plus one d x. तो ये हमारा क्वेश्चन है। यहां पर हमें देखना पड़ेगा कि किसको फंक्शन माने और किसको डेरिवेटिव। हम ये जानते हैं कि यहीं पर ही हमारे पास डेरिवेटिव भी पड़ा होगा जो कि dx के साथ मल्टीप्लाई में होगा। तो वहां अगर ये चीज हम जानते हैं तो थोड़ा सा आइडिया हमें मिल सकता है कि ये शायद डेरिवेटिव बन जाए, क्योंकि ये डायरेक्टली dx से मल्टीप्लाइड है। ये वाला फंक्शन जो है ये तो अंडर रूट के अंदर है, और अगर अंडर रूट के साथ तुम किसी चीज का डिफरेंशिएशन करते हो, डेरिवेटिव बनाते हो, तो अपॉन में भी नीचे भी अंडर रूट आता है। तो यहां पर सोचने वाली बात क्या होनी चाहिए तुम्हारे लिए कि तुम एक बार ये जो अंडर रूट के अंदर टर्म लिखी हुई है इसका डेरिवेटिव करके जरूर देखो। हम करें जरा, x square plus x plus one का डेरिवेटिव हमने किया टू एक्स प्लस वन। तो अब टू एक्स प्लस वन इसका डेरिवेटिव आ रहा है, लेकिन यहां पर है फोर एक्स प्लस टू। तो देखो अगर हम टू से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फोर एक्स प्लस टू बन जाएगा। तो इसका मतलब हम यहां से टू कॉमन लेके अगर बाहर निकाल दें तो ये जो टू एक्स प्लस वन बचेगा वो डेरिवेटिव है, और ये जो अंदर है अंडर रूट के, ये एक्सप्रेशन हम z पुट कर सकते हैं। तो तुमने स्टूडेंट्स हमेशा किस बारे में सोचना है? फंक्शन और डेरिवेटिव के बारे में। तो हम पुट करते हैं, put x square plus x plus one is equal to z.
डिफ्रेंशिएट किया हमने, differentiate with respect to x, तो two x plus one is equal to, uh, two x plus one d x is equal to d z. क्योंकि यहाँ पर फोर एक्स प्लस टू है तो यहाँ भी फोर एक्स प्लस टू बना देते हैं, दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। Two, two x plus one d x is equal to two d z, यानी कि four x plus two d x is equal to two d z. तो हमारे पास देखो अब फंक्शन भी तैयार है और डेरिवेटिव भी, यानी कि हमने सारा इंटीग्रेंड जो है वो z की फॉर्म में बना लिया। तो therefore I is equal to, ये टू डी जेड का टू तो हमने इंटीग्रल से बाहर रखा, under root z d z. देखो सब्सटीट्यूशन का फायदा देखो कितना आसान हो गया ये इंटीग्रल। ये z है अंडर रूट z और four x plus two into d x जो है वो टू डी जेड बन गया। तो एक्चुअली ये z की कौन सी पावर है, वन बाय टू। तो वन बाय टू पावर का इंटीग्रल कैसे करेंगे, कितना होता है स्टूडेंट्स, पावर एक प्लस हो जाती है, z की power one by two plus one upon one by two plus one plus c constant of integration. तो ये कितना बन जाएगा, टू इंटू जेड की power three by two upon three by two plus c. ये टू ऊपर चला जाएगा तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, देखो टू ऊपर जाएगा तो फोर हो जाएगा, फोर बाय थ्री जेड कितना था, जेड था x square plus x plus one power three by two plus c. तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलो अगला क्वेश्चन देखें। तो अब मैं ले रहा हूं एक्सरसाइज 7.2 का question number 11, x upon under root x plus four. अब इसमें हमें कौन सा फंक्शन दिखाई दे रहा है, कौन सा डेरिवेटिव, अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा। हम ऐसा करते हैं, इसमें x plus four minus four, एक ट्रिक हमने इस्तेमाल की इसमें, और इस ट्रिक से इसको हम इंटीग्रेट कर पाएंगे। अब मैं क्या करूंगा, देखो प्लस फोर माइनस फोर किया, इस x प्लस फोर के नीचे x प्लस फोर का अंडर रूट अलग और फोर के नीचे अलग कर दूंगा। फोर ही क्यों प्लस माइनस किया, ये तुम्हें दिखाई दे ही रहा है स्टूडेंट्स कि अंडर रूट के अंदर, अ, प्लस फोर था तो मैंने इसीलिए फोर से प्लस माइनस किया। इसका फायदा क्या होगा देखो, X plus four upon x plus four under root minus four upon x plus four under root d x. अब ये जो अंडर रूट है ये ऊपर चला जाएगा, कैसे? देखो, अगर x upon x under root हो तो इसका मतलब होता है x upon x power half, और ये बन जाता है x power one minus half. जो ये डिनोमिनेटर में पावर होती है बेस की, वो जब डिनोमिनेटर में जो बेस है उसको जब हम ऊपर लिखते हैं तो पावर माइनस में आ जाती है, हम सब जानते हैं, तो x की पावर हाफ हो जाता है। X की पावर हाफ का मतलब है अंडर रूट x। तो बिल्कुल इसी तरह यहां पर भी होगा, integral x power four under root minus four into x power four power minus half. ये हमारा इंटेग्रल बन गया। अब इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं, पहले क्यों नहीं कर पा रहे थे? क्योंकि पहले हमें डेरिवेटिव नहीं समझ में आ रहा था, लेकिन अब डेरिवेटिव की जरूरत भी नहीं पड़ रही है, क्योंकि यहां पर x upon under root x आ रहा था, जिसको इंटेग्रेशन में डालना हमारे लिए मुश्किल हो रहा था। हमने क्या किया, दो अलग अलग इंटेग्रल तैयार कर लिए, दो अलग अलग टर्म्स हैं, बीच में माइनस है, इंटेग्रल तो इस पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो इधर x बाहर हो और अंडर रूट के अंदर भी x हो, ऐसी मिक्स टर्म्स है नहीं, इसके अंदर भी नहीं है और इस इंटेग्रल में भी नहीं है। तो अब x की जगह x प्लस फोर को तुमने x मान लेना है। देखो, अगर मैं x प्लस फोर को z पुट करूंगा, मैं रफ में करके दिखाता हूं स्टूडेंट्स कि अगर मैं x प्लस फोर को z पुट करूंगा तो डेरिवेटिव क्या आएगा, यहां तो dx आएगा और यहां dz हो जाएगा। क्यों? क्योंकि डेरिवेटिव में ये जो कांस्टेंट टर्म प्लस की है वो खत्म हो जाती है। तो इसलिए हम ऐसा करते होते हैं कि जहां पे x प्लस फोर या हमें सब्सटीट्यूट करना पड़े ना x प्लस ए को, इस टाइप से x की जगह x प्लस ए आ जाए, कहीं भी आ जाए, हम सब्सटीट्यूट चाहे ना भी करें तब भी हम इसको सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि जैसा हमारे लिए x है वैसा ही x प्लस ए है, क्योंकि डेरिवेटिव करते वक्त ये कांस्टेंट तो खत्म हो जाता है, इसलिए तो हमने x प्लस फोर को x ही मान लेना है, बिल्कुल उसी तरह इंटीग्रेट करना है इसको जैसे हम x को करते हैं, बस x की जगह x प्लस फोर है। तो ये क्या बन जाएगा, x plus four power one by two plus one, ये पावर वन बाय टू है, upon one by two plus one minus four into x की power x plus four power minus one by two plus one upon minus one by two plus one plus c, constant of integration.
अब, अब तो ये इंटीग्रेट हो ही गया, ये थ्री बाय टू है, ये भी थ्री बाय टू है, तो थ्री बाय टू को रेसिप्रोकल करके ऊपर लिखना है, two by three x plus four three by two minus ये वन बाय टू है, वन बाय टू ऊपर जाएगा, टू ऊपर चला जाएगा तो एट बन जाएगा, eight x plus four power one by two plus C. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमने देखा कि अगर x की जगह x प्लस ए हो तब भी हमें उसको x मान के ही सॉल्व कर देना चाहिए। ये बात बहुत ध्यान से समझने वाली है। ऐसा इसलिए क्योंकि डेरिवेटिव करते वक्त ये a जो है इसका जो डेरिवेटिव है वो जीरो हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। तो हम कहाँ पहुंच जाएंगे, dx is equal to dz। तो हम क्यों अपने दो तीन स्टेप एक्स्ट्रा बढ़ाएं, हमें क्वेश्चन इस तरह से सॉल्व करना चाहिए कि हम कम से कम स्टेप्स में सिंपलर वे से क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएं और हमें कोई और वेरिएबल अगर ज़रूरत ना हो तो हम बीच में ना लेके आएं। तो x की जगह x प्लस ए को भी x मान के किया जाना चाहिए। इसी से क्वेश्चन थोड़ा छोटा हो जाता है। तो ये बात तुम्हें समझ में आ गई होगी स्टूडेंट्स। तो ऐसा करते हैं, अब हम चलते हैं अपने एक और क्वेश्चन की तरफ। तो ये है हमारा question number 12 students, integral of x cube minus one whole power one by three x power five d x. इसमें हमें क्या सोचना चाहिए, किसे सब्सटीट्यूट करना चाहिए? तो एक बड़ा जनरल सा आइडिया देता हूं तुमको, हर बार नहीं ये पॉसिबल होता, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चंस में ये हमें आइडिया बता देता है कि हमें किस चीज़ को सब्सटीट्यूट करना है। देखो सब्सटीट्यूट क्यों किया जाता है? सब्सटीट्यूट इसलिए किया जाता है कि हम कॉम्प्लेक्स चीज़ को, कॉम्प्लेक्स का मतलब है यहाँ पे डिफिकल्ट, डिफिकल्ट चीज़ को सिंपलर बनाएं, ठीक है। और यहाँ पे जो सबसे डिफिकल्ट पार्ट लग रहा है वो है एक्स क्यूब माइनस वन की पावर वन बाय थ्री। तो वहां से हमें आइडिया मिल जाता है कि शायद हम एक्स क्यूब माइनस वन को सब्सटीट्यूट करके क्वेश्चन कर पाएं। तो अब तुम्हारे दिमाग में आ गया कि हम एक्स क्यूब माइनस वन को सब्सटीट्यूट करेंगे, तो इसका डेरिवेटिव कितना आएगा, थ्री एक्स स्क्वायर। क्या एक्स स्क्वायर, क्योंकि थ्री से तो मल्टीप्लाई डिवाइड भी किया जा सकता है, क्या एक्स स्क्वायर डी एक्स के साथ मल्टीप्लाई में पड़ा है यहां पर? ये एक्स पावर फाइव है, तो एक्स पावर टू को हम अलग करके डी एक्स के साथ कर सकते हैं, और बचेगी कितनी पावर, एक्स पावर थ्री बचेगी। तो यहां पर हमें पता लग गया कि श्योरली हम एक्स क्यूब माइनस वन को ही सब्सटीट्यूट करेंगे। तो x cube minus one is equal to z, Differentiate with respect to x, three x square d x is equal to d z. हमारे पास एक्स स्क्वायर डी एक्स की वैल्यू आ गई one by three d z. और इसको क्या मान लेना है तुमने, इसको x cube into x square d x ऐसे मान लेना है। तो मैं इंटेग्रल एक बार फिर लिखूंगा, उसके बाद सब्सटीट्यूट करूंगा। इंटेग्रल है x cube minus one power one by three into x power three into x square d x. देखो एक्स पावर फाइव को इस तरह लिखा जा सकता है। अब बिल्कुल क्लियर है हमारे पास आ, ये बात कि किस तरह से सब्सटीट्यूशन हमने की है। तो ये तो है z power one by three into x cube को क्या लिखें, देखो यहां से मिलता है हमें एक्स क्यूब की वैल्यू आ जाएगी z प्लस वन, तो z प्लस वन और एक्स स्क्वायर डी एक्स कितना है, एक्स स्क्वायर डी एक्स है one by three d z, तो वन बाई थ्री को मैंने बाहर रख दिया और डी जेड लगा दिया। तो ये इंटेग्रल क्या बन गया, अब ये ब्रैकेट खुल जाएगी z power four by three, क्योंकि z की पावर वन, जब z की पावर वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो पावर साइड अप हो जाएंगी, प्लस z की power one by three d z. एक और बात सब्सटीट्यूशन में ध्यान रखने वाली है स्टूडेंट्स, कई बार स्टूडेंट, कई ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो इस सब्सटीट्यूशन करने के बाद इंटेग्रल में वो वेरिएबल t या z वो तो ले ही आते हैं, लेकिन वो x को भी यहां पे रिपीट कर देते हैं, x भी लिख देते हैं। जैसे कि मैं यहां पे पहले x क्यूब को एज इट इज लिख दूं, x क्यूब, तो वो चीज बिल्कुल गलत है। जब हम एक वेरिएबल के विद रिस्पेक्ट टू इंटेग्रेशन कर रहे हैं तो सारा इंटीग्रेंड उसी वेरिएबल में रिप्रेजेंट करना है। अगर हम सारा इंटीग्रेंड उसी वेरिएबल में रिप्रेजेंट नहीं करते तो ये हमारी बहुत बड़ी गलती होगी। इस बात का स्टूडेंट्स ध्यान रखना है कि सारा इंटीग्रेंड हमने एक स्टेप में भी ऐसा नहीं लिखना है, ऐसा नहीं करना है कि यहां पर हम z और x दोनों का इस्तेमाल कर रहे हों, या तो पूरा x में या पूरा z में, मिक्स कभी भी नहीं करना है, किसी भी स्टेप पे नहीं करना है, वो स्टेप गलत हो जाएगा। तो इसका इंटीग्रेशन देखो सिंपल है, x की पावर n का इंटेग्रल जैसे होता है वही चीज आ गई, one by three bracket start z की power four by three plus one upon four by three plus one plus z की power one by three plus one upon one by three plus one plus c. तो इसको सॉल्व करेंगे, वन बाय थ्री, देखो ये कितना बन जाएगा, z की power four by three plus one कितना हो जाएगा, सेवन बाय थ्री। तो ये भी सेवन बाय थ्री है, सेवन बाय थ्री यहाँ पर आएगा तो ये रेसिप्रोकल के ऊपर जाएगा, तो थ्री बाय सेवन जेड की power seven by three plus ये फोर बाय थ्री हो जाएगा, तो थ्री बाय फोर जेड की power four by three plus c. जब बाहर का वन बाय थ्री, ये ब्रैकेट जब हम खोलेंगे तो ये थ्री कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारे पास आ गया वन बाय सेवन जेड की power seven by three plus one by four z की power four by three plus c. तो z क्या था, z था देखो एक्स क्यूब माइनस वन, तो वही पुट कर देते हैं z को। Therefore I is equal to answer आ गया x cube minus one power seven by three plus one by four x cube minus one power four by three plus c. तो ये आ गया स्टूडेंट्स हमारा आंसर। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये है हमारा question number thirteen students, x cube upon two plus three x cube whole cube d x. यहां पर हमें यह दिखाई दे रहा है कि डिनोमिनेटर की जो टर्म है वो सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट पार्ट है, काफ़ी ज़्यादा उलझा हुआ है, तो शायद इसी को हम z पुट करें। तो जब इसको सब्स्टिट्यूट करना है तो इसका डेरिवेटिव भी पता होना चाहिए। तो two plus three x cube का डेरिवेटिव कितना बनता है, टू का derivative zero, nine x square, यानी कि एक्स स्क्वायर हमारा डेरिवेटिव में आ रहा है। तो हम फिर पुट कर देते हैं, put two plus three x cube is equal to z, differentiate with respect to x, तो nine x square d x is equal to d z. अब ये नाइन को उस तरफ ले जाओ तो x square d x is equal to one by nine d z. तो हमारा इंटेग्रल जेड में क्या बनेगा, वन बाय नाइन मैंने यहां लगाया, ये डी जेड के साथ जो था integral d z upon z power three, देखो ये जेड है पूरा, इसकी पावर थ्री, तो वन बाय नाइन ये है जेड की power minus three d z, तो कितना आएगा आंसर, जेड की power minus three plus one upon minus three plus one plus c.
I is equal to, देखो वन बाय नाइन तो है ही, लेकिन ये पूरी टर्म माइनस की है क्योंकि माइनस थ्री प्लस वन है, तो माइनस लगाया मैंने यहाँ पर, इंटू वन बाय टू आ गया ये, और z की power minus two plus c, तो ये आंसर क्या बन गया, minus one by eighteen, z कितना था two plus three x cube, इसकी power minus two plus c, तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। तो तुम देख रहे हो स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस इतने मुश्किल नहीं है, छोटे हैं, लंबे भी नहीं है, बस तुम्हें आइडिया लग जाना चाहिए कि डेरिवेटिव कहाँ है हमारे इंटीग्रेंड में और फंक्शन कहाँ पर है। और जैसे जैसे तुम ये क्वेश्चंस सॉल्व करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे इन क्वेश्चंस की, तुम उतना ही ज़्यादा अच्छा आइडिया लगा पाओगे इसको सॉल्व करने के बारे में। तो चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 14, integral of one upon x log x power m d x. तो इसमें देखो लॉग एक्स को ही जेड पुट करेंगे और कुछ दिखाई नहीं दे रहा हमको। तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव कितना है, one upon x, one upon x d x के साथ मल्टीप्लाई में पड़ा ही है, तो आ गया put log x is equal to z. फिर डिफ्रेंशिएट किया हमने one upon x d x is equal to d z, तो therefore I is equal to कितना बन गया, d z upon z power m. जैसे कि पिछले क्वेश्चन में बना था पावर माइनस थ्री, यहां पर आ गई पावर एम। तो स्टूडेंट्स आई थिंक इसके बाद तुम खुद कर सकते हो, हमने इतने क्वेश्चन तो सॉल्व कर लिए हैं। अब मैं अगले क्वेश्चन की तरफ जाऊंगा, ये क्वेश्चन तुम अपने आप कर सकते हो। तो हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 मैंने पिछली क्लास में ही करा दिया था। क्वेश्चन नंबर 16 तुम अपने आप ट्राई कर सकते हो। अब हम क्वेश्चन नंबर 17 करते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है I is equal to x upon e power x square d x. तो यहां पर क्या बनेगा, देखो सबसे ज्यादा डिफिकल्ट पार्ट कौन सा नजर आ रहा है, अपॉन में एक्स स्क्वायर। तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स होता है, तो हमें पता चल गया put x square is equal to z, then we get two x d x is equal to d z, और एक्स डी एक्स है हमारे पास, तो एक्स डी एक्स की कितनी वैल्यू आ गई, one by two d z. तो इंटेग्रल क्या बन गया, इंटेग्रल हमारे पास तैयार हो गया One by two d z upon E z, यानी वन बाय टू ई की power minus z d z. तो यहाँ पर इसका आंसर क्या आएगा? ई पावर जेड का इंटेग्रल भी ई पावर जेड ही हुआ करता है, तो one by two e power minus z तो आएगा, लेकिन साथ ही में हम माइनस वन से इसे डिवाइड भी कर देंगे। क्यों? क्योंकि z का कॉफिशिएंट है माइनस वन। देखो एक बात जनरली समझ लो कि अगर x की जगह तुमको ए एक्स प्लस बी दिखाई दे रहा हो तो इस b की टेंशन नहीं करनी चाहिए, x की तरह ही इस पूरी टर्म को कंसिडर करना चाहिए, लेकिन इंटेग्रल में इस a से डिवाइड करना पड़ेगा हमको। क्यों करना पड़ेगा? देखो अगर हम ए एक्स प्लस बी को z put करते हैं तो डेरिवेटिव कितना बनता है? A d x is equal to d z. तो डी एक्स कितना बनता है? One by A d z. तो देखो कॉफिशिएंट से डिवाइड हो रहा है ना यहाँ पर इंटेग्रल, तो इसको जब इंटेग्रल में पुट करोगे तो वन अपॉन ए तो आएगा। तो वन अपॉन ए का मतलब है कि x के कॉफिशिएंट से हम आंसर को डिवाइड करते हैं। तो अगर ये बात हम जानते हैं तो हमें फिर बार बार सब्सटीट्यूशन अलग अलग ढंग से करने की जरूरत नहीं है, हम डायरेक्टली भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा? देखो माइनस की टर्म बन गई, minus one by two e की power minus x square, minus z था, जेड था एक्स स्क्वायर प्लस सी। तो एक बार फिर मैं बता देता हूं स्टूडेंट्स कि अगर जहां पर x होना चाहिए फॉर्मूलों में जब तुम इंटीग्रेट करने लगे हो, वहां पर अगर ए एक्स प्लस बी आ जाए तो b की कोई टेंशन नहीं है क्योंकि डेरिवेटिव में खत्म हो जाएगा। लेकिन आंसर जब तुम फाइंड आउट करोगे, जहां जहां x है वहां वहां ए एक्स प्लस बी लिखोगे और पूरे आंसर को a से डिवाइड करोगे। ये मेथड होता है। सब्सटीट्यूशन करके भी ऐसे ही आता है, सब्सटीट्यूशन में हम यही सीख रहे हैं, लेकिन अगर हमें ये क्लियर कट पता है तो हम बगैर सब्सटीट्यूशन के भी आंसर तक पहुंच सकते हैं। तो चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो स्टूडेंट्स ये है हमारा question number 18, e power tan inverse x upon one plus x square d x. यहां पर क्लियर कट ही दिखाई दे रहा है कि tan इनवर्स एक्स जो है उसका derivative one upon one plus x square d x multiply में पड़ा है, तो हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं। Put tan inverse x is equal to z, तो यहां से हमको मिला one upon one plus x square, इसका derivative d x is equal to d z. Therefore I becomes e power z d z is equal to e power z plus c.
तो ई पावर जेड का इंटेग्रल ई पावर जेड होता है, तो ये बन गया e power tan inverse x plus c. ये हमारा आंसर आ गया, एज सिंपल एज दैट। चलो क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं अब। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 19, I is equal to integral e power two x minus one upon e power two x plus one. तो इसमें e power two x plus one को अगर हम, अ, पुट कर भी दें z, तो e power two x minus one नहीं आएगा, क्योंकि माइनस वन डेरिवेटिव में कैसे आएगा। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम ऐसा करते हैं, ई पावर एक्स से न्यूमरेटर को भी डिवाइड कर देते हैं, डिनोमिनेटर को भी डिवाइड कर देते हैं, तो बन जाएगा e power x minus e power minus x upon e power x plus e power minus x. मैंने क्या किया, ई पावर एक्स से हर टर्म को डिवाइड कर दिया, हर टर्म को डिवाइड कर दिया मतलब न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी। उस वजह से क्या हुआ कि ये इंटेग्रल इंटीग्रैंड जो है वो चेंज नहीं हुआ, क्योंकि देखो यहाँ पर e की पावर माइनस एक्स को वन अपॉन ई की पावर एक्स लिखोगे दोनों जगह पे, तो सॉल्व करने के बाद यही आएगा, तो इसलिए ये चेंज नहीं हुआ। जिस तरह से हम प्लस या प्लस एंड माइनस करते हैं, मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइड करते हैं, अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेम नंबर मल्टीप्लाई या डिवाइड किया जाए तो फ्रैक्शन चेंज नहीं होती। तो अब देखो ये जो डिनोमिनेटर है इसका डेरिवेटिव कितना होगा, ई पावर एक्स का ई पावर एक्स ही होगा, और दूसरी टर्म डेरिवेटिव में क्या बनेगी, minus e power minus x, क्योंकि ये माइनस जो है लगा हुआ डेरिवेटिव जब हम करेंगे तो माइनस आगे आ जाएगा। तो अब हमें क्लियर हो गया कि किसे z पुट करना है, e power x plus e power minus x is equal to z. Differentiate किया, e power x minus e power minus x, bracket जरूर लगाना है स्टूडेंट्स यहाँ पे, क्यों, क्योंकि दो टर्म्स हैं। तो therefore I is equal to integral d z upon z, तो इसका आंसर हमेशा क्या आता है, log mod z plus c is equal to log mod, अब ई की पावर, अ, में z को पुट कर दो, ई की power x minus, uh, plus e की power minus x plus c, तो ये हमारा आंसर आ गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, 21 पे, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 20 तुम बिल्कुल इसी तरह से सॉल्व कर सकते हो, सिमिलर क्वेश्चन है, वो मैं तुम्हारे लिए छोड़ रहा हूं। तो क्वेश्चन नंबर 21 है integral of Tan square two x minus three. देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पर अब हमारे पास x की जगह उसका एक लीनियर कॉम्बिनेशन है, यानी a x plus b type में है, तो हम इसको भी बिल्कुल उसी तरह आ, मानेंगे जैसे कि x को मानते। यहाँ पे एक दिक्कत यह है कि tan का स्क्वायर है, तो जब भी tan का स्क्वायर आए तो हमको सोचना है सीकेंट स्क्वायर माइनस वन। क्यों? क्योंकि tan स्क्वायर का हमने देखा है कि हमारे पास डायरेक्ट इंटेग्रेशन करने का फॉर्मूला नहीं है, तो हम इसको लिख लेंगे secant square two x minus three minus one d x. लिख सकते हैं हम इस तरह। टेन स्क्वायर क्या होता है? Secant square minus one, angle तो वही रहेगा। तो इसमें substitution two x minus three हम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये एक्सरसाइज ही सब्सटीट्यूशन की है। लेकिन स्टूडेंट्स अगर इससे बचा जा सके तो कोई खास दिक्कत नहीं होनी चाहिए हमको। टू एक्स माइनस थ्री को अगर हम पुट कर भी देंगे तो one upon two d z आ जाएगा, पुट करके देख लेना, सिर्फ वन अपॉन टू का फर्क पड़ेगा, जो कि मैंने पहले ही समझाया तुमको कि अगर x की जगह कोई लीनियर कॉम्बिनेशन है ए एक्स प्लस बी है तो उसको पूरे को x ही मानना है। तो चलो इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, बगैर उसके भी सब्सटीट्यूशन के भी किया जा सकता है। तो secant square two x minus three, secant square का इंटीग्रेशन कितना होता है हम सब जानते हैं, tan two x minus three. Angle कभी भी चेंज नहीं करना है स्टूडेंट्स, ये ध्यान रखना है। और माइनस का एक्स वन का डेरिवेटिव, वन का इंटीग्रल प्लस सी, लेकिन इसके नीचे टू भी आ जाएगा क्योंकि secant square two x minus three है, ये वन तो इसमें तो टू एक्स है नहीं, तो यहाँ पे तो इंटीग्रेशन माइनस एक्स हो गया, लेकिन tan two x minus three की डिवीजन में हमारे पास आ जाएगा टू, क्योंकि एक्स का जो कॉफिशिएंट है उससे डिवाइड करना है हमने। तो हमारे पास क्या आंसर आ गया, देखो इसको थोड़ा सा और सिस्टमेटिक वे में लिख दें, tan two x minus three minus x plus c, answer आ गया, हमें सब्सटीट्यूट करने की जरूरत नहीं पड़ी। तो स्टूडेंट्स एक बार फिर मैं यही बता रहा हूं कि x की जगह ए एक्स प्लस बी हो तो हम इस तरह से उसको डील करते हैं। सब्सटीट्यूशन के स्टेप्स लिखने की जहां ना जरूरत हो वहां पे हम सब्सटीट्यूशन के स्टेप्स नहीं लिखते। तो स्टूडेंट्स आज इतना ही, हम अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक best of luck, thank you.